अब आप सोचिए, calcium, magnesium, potassium, iron, fibre से भरपूर ganne ka ras आप घर पर ही बना लें, वो भी दो मिनट में, तो कैसा रहेगा? और वैसे भी जब आप बाहर जाएंगे ना ganne ka ras पीने के लिए, तो बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं माइंड में कि पता नहीं उन लोगों ने वो मशीन है उसको धोया है कि नहीं अच्छे से, इतनी सारी मक्खियाँ होती हैं वहाँ। अगर घर पे बनाएंगे ना तो इन सब का तो टेंशन ही नहीं है, और साथ ही हेल्दी ठंडा ठंडा ganne ka ras भी आपको पीने मिल जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। और हाँ, रेसिपी अगर अच्छी लगे ना तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। होममेड ganne ka ras बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा कप के जितना गुड़ लिया है। मैंने डार्क कलर का ऑर्गेनिक गुड़ इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो वो जो लाइट कलर है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट वो केमिकली ट्रीटेड होते हैं, तो डार्क कलर का ले यही बेस्ट रहेगा। उसके बाद मैंने उसमें एक कप के जितना पानी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप चाहे तो ये जो मिश्रण है ना उसको छान कर भी ले सकते हैं, अगर उसमें कुछ कचरा वगैरह होगा तो। उसके बाद मैंने आधा कप के जितना पुदीने के पत्ते लिए हैं, जिन्हें अच्छे से धो लिया है और डाल दिया है इस बोल में। उसके बाद एक नींबू लेंगे, मैंने छोटा सा इसका नींबू लिया है और उसका रस निकाल कर डाल दिया है इसमें। अब मैं यहाँ पे डालूंगी आधा चम्मच के जितना काला नमक। और ganne ka ras जो है ना वो ठंडा ठंडा ही अच्छा लगता है, इसके लिए मैं यहाँ पे आइस क्यूब्स डाल दूँगी। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब ये वाला जो ganne ka ras है ना, इसका कलर थोड़ा डार्क होगा क्योंकि हमने डार्क वाला गुड़ लिया है, लेकिन अगर आप लाइट वाला गुड़ लेंगे ना तो उसका कलर एकदम परफेक्ट ग्रीन आ जाएगा। अब जो हमने ब्लेंड किया था ना मिश्रण, उसे हम छान लेंगे। और ये रहा आपका ठंडा ठंडा ganne ka ras. अब इसे ग्लासेस में डालकर सर्व कीजिए और एंजॉय कीजिए। साथ ही रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि इसी तरीके वीडियोस आपके चैनल पर सबसे पहले पहुंचे। Thanks for watching.